Hello friends, welcome back to anshu ka pakwan. आज मैं आप सभी के साथ tomato soup की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। कड़कड़ाती ठंड में अगर गर्मा गर्म कोई सूप दे दे तो पीने के बाद तो स्वाद दोगुना ही हो जाता है दोस्तों। तो सच मानिए मेरे इस तरीके से एक बार आप सूप ज़रूर बनाइएगा। बिना कॉर्नफ्लोर, बिना मैदा और बिना ग्राइंड किए हुए इस सूप को बना करके तैयार करेंगे और इतनी टेस्टी ये सूप बनेगी और बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे गाजर और टमाटर लिया है, तो मैं यहाँ पे tomato soup बना रही हूँ, पर मैं यहाँ पे गाजर का भी इस्तेमाल करूँगी। आप चाहे तो यहाँ पे चुकंदर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बीटरूट का। बीटरूट डालने से आपके सूप में कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा, पर मैं यहाँ पे ना तो बीटरूट का इस्तेमाल कर रही हूँ, ना तो कोई फूड कलर का इस्तेमाल करूँगी। तो चलिए मैं पहले इसे अच्छी तरह से वॉश करके ले आती हूँ। देखिए इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें वॉश कर लेना है। तो मैंने हाफ के जी टमाटर लिया है और दो गाजर का इस्तेमाल किया है। तो गाजर को मैंने पील करके वॉश कर लिया है और यहाँ पे एक ऑनियन को भी मैंने पील करके अच्छे से वॉश कर लिया है। इन सभी चीज़ों को हमें कट कर लेना है। तो पहले टोमेटो के बैक पार्ट को हमें कट करके साइड कर देने हैं और मोटे-मोटे चंक्स में ही कटने हैं, ज़्यादा बारीक करने की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। तो आपके मन में ख्याल हो रहा होगा दोस्तों, आ रहा होगा कि ये ग्राइंड भी नहीं करेगी और मोटे-मोटे टुकड़ों में कट करेगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका बताऊँगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए मैं अब यहाँ पे कैरेट को भी काट ले रही हूँ, गाजर को भी हमें कट कर लेना है। तो आप चाहें तो गाजर की क्वांटिटी यहाँ पे बढ़ा भी सकते हैं। अब मैं यहाँ पे प्याज को भी कट कर ले रही हूँ, ऑनियन को भी मोटे टुकड़ों में ही मैंने कट कर लिया है कुछ इस तरह से। चलिए सभी चीज़ जब कट कर लिए है मैंने, तो अब यहाँ पे पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियाँ लिए हैं। पाँच से छः लहसुन की कलियाँ को भी हमें यहाँ पे छील करके डाल देना है। उसके बाद कुछ हमें खड़े मसाले ले लेने हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक बे लीफ लिया है, तेज़पत्ता। फिर मैंने यहाँ पे एक सिनेमन स्टिक लिया है, दालचीनी का टुकड़ा एक इंच, और फिर मैं यहाँ पे दो हरी इलायची ली हूँ, ग्रीन कार्डमम। आप चाहें तो यहाँ पे लौंग भी डाल सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी डाल लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे आधा कप पानी डाल दी हूँ। pressure cooker के ढक्कन को लगाकर इसे गैस पे रखना है और इसे कुक कर लेना है। तो चलिए गैस को पहले ऑन कर लेते हैं। उसके बाद pressure cooker को रख देना है गैस पे और फ्लेम को हमें यहाँ पे कर लेना है लो टू मीडियम, और तीन से चार सीटी आने तक हमें इसे कुक करना है। तो चलिए तीन से चार सीटी आ चुके हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसे ढक्कन हटा करके। इसमें से खुशबू तो गजब की आ रही है, तो इसलिए आप जब भी बॉईल कीजिएगा टोमेटो को तो उसमें दालचीनी का टुकड़ा, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, ये सब चीज़ ज़रूर डालिएगा। देखिए, देख रहे हैं परफेक्ट तरीके से ये बॉईल हो चुके हैं। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो जिस पैन में आपको बनाना होगा ना, वही पैन का इस्तेमाल कीजिएगा, ज़्यादा बर्तन वगैरह करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
तो हमें यहाँ पे एक स्टेनर ले लेना है, कोई भी छन्नी ले लीजिएगा बड़े साइज़ की। अगर छन्नी ना हो बड़े साइज़ की तो आप कोई भी कॉटन का कपड़ा भी ले सकते हैं। उस पर डाल लेना है हमें इन सभी चीज़ों को जो हमने अभी बॉईल किया है, टमाटर, गाजर और प्याज। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे छान लेना है। तो इसमें जब बॉईल कीजिएगा ना तो थोड़े बहुत पानी भी रिलीज़ होते हैं। तो चलिए अब मैं इसे अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। देखिए, देख रहे हैं फ्रेंड्स? तो चलिए बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का। तो मैं यहाँ पे एक मैसर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप क्या कीजिएगा कि अगर आपके पास मैसर ना हो तो इसे ग्राइंड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसे आप ग्लास से या फिर कटोरी से भी मैश कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं मैश कर ली हूँ, बिल्कुल अच्छी तरह से इसे हमें मैश कर लेना। अब इसकी थिकनेस देख लीजिए। तो जैसी भी आपको थिक कंसिस्टेंसी की चाहिए सूप ज़्यादा पतला या ज़्यादा गाढ़ा, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे पानी डाल सकते हैं। तो पानी अभी यहाँ पे हमें आगे भी डालना है। तो चलिए अब इसे मैं गैस पे रख लेती हूँ। तो हमें यहाँ पे गैस पे इसे रख लेना है। चलिए मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ। दोस्तों मेरे चैनल पे और भी ढेर सारी रेसिपीज़ मैंने अपलोड कर रखी है, उसे भी आप एक बार ज़रूर वॉच कीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली रेसिपीज़ मैं अपनी चैनल पे अपलोड करती हूँ, जो कि आप लोग अपने ही घर के सामान से आसान तरीके से बना करके तैयार कर पाएंगे। तो अब हमें फ्लेम को यहाँ पे मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे हमें इस टमाटर को पका लेना है। जो टमाटो की प्यूरी हमने छान कर ली है ना, तो इसे पकाना है। तो मैं आधा कप पानी का और इस्तेमाल कर ली हूँ। आप अपने हिसाब से यहाँ पे पानी डाल सकते हैं और इसे हमें उबालना है। जैसे ही इसमें बॉइल्ड आ जाएंगे ना, फ्लेम को आपने यहाँ पे हाई रखना है और जैसे ही इसमें उबाल आ जाएंगे तो हमें यहाँ पे सबसे मेन चीज़ लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच रागी का आटा लिया है। तो हमें यहाँ पे बहुत ही हेल्दी सा सूप बना करके तैयार करना है। तो हमें यहाँ पे ना तो मैदा का इस्तेमाल करना है, ना कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करना है। तो मैंने यहाँ पे सोचा कि चलो आज रागी के आटा के साथ ही इस tomato soup को बनाते हैं। तो आप लोग भी इस हेल्दी सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें हमें थोड़ा सा पानी डाल करके और अच्छी तरह से विदाउट लम्स हमें इसे मिक्स कर लेना है। इससे जो आपका सूप है ना, बिल्कुल थिक कंसिस्टेंसी का बनेगा। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ। थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे से हमें डालना है। फ्लेम को आप हाई ही रखिएगा। उसके बाद लेडल की मदद से इसे मिक्स कर लीजिएगा। देखिए, और जैसे जैसे ये पकेगा उस तरह से ये गाढ़ा भी होता जाएगा। तो अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा पसंद हो तो आप इसे गाढ़ा कर लीजिएगा, या पतला पसंद हो तो पानी की क्वांटिटी आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। दो चम्मच चीनी और आधा चम्मच हमें यहाँ पे नमक डाल लेने हैं। चलिए मैं यहाँ पे नमक भी डाल ले रही हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा काला नमक भी स्प्रिंकल कर देना है। तो थोड़े से आप यहाँ पे काला नमक भी डाल लीजिएगा। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर डाल ले रही हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल ली हूँ। फ्लेम को हमें इस दौरान मीडियम ही रखना है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल ले रही हूँ रेड चिली पाउडर।
इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे चार मिनट के लिए और पकाना है मीडियम लो फ्लेम पे। देखिए जैसे ही इस, इसे पकाइएगा ना तो ये धीरे धीरे करके गाढ़ा होता चला जाएगा और करकराती ठंड में तो गर्मा गर्म सूप पीने के बाद तो मज़ा ही आ जाता है दोस्तों। तो बहुत ही आसान तरीका है, ग्राइंडिंग जार वगैरह भी धोने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मेरी इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए गैस को ऑफ कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे इसे सर्व कर लूँगी। तो चलिए एक सर्विंग बाउल ले लीजिएगा, जिसमें भी आपको सूप पीना पसंद हो उसी में सर्व कीजिएगा। देखिए, देख रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह का सूप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, ना तो ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला। और ऐसे भी ये ठंडा होने के बाद धीरे धीरे करके थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाता है। तो मेरे इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे थोड़ा सा बटर डाल लीजिएगा और मैंने यहाँ पे ले लिया है रस्क। तो मेरे पास ब्रेड नहीं थे तो रस्क थे, तो उसे ही मैंने क्यूब्स में कट कर लिए हैं। अगर आपके पास ब्रेड हो तो उसे आप ड्राई रोस्ट कर लीजिएगा चंक्स में कट करके, उसके बाद इस सूप में डालिएगा। देखिए कितना मस्त ये सूप बन करके तैयार हो चुका है। दोस्तों आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को अपने फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। रेसिपी पसंद आ रही होगी, आई होगी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए अब मैं इस तरह से जैसे ट्रेन वगैरह में भी आप पीते होंगे ना, उसी तरह से मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है। इस कड़कड़ाती ठंड में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से आपके भी सूप बन करके तैयार हो जाएंगे। चलिए मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।